जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आम की बात सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, क्योंकि आम है ही कुछ खास। हमारे बागानों में कई किस्मों के आम के पेड़ होते हैं और नई नई किस्में हमेशा इसमें ईजाद भी होती रहती हैं। अब बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों के लिए भी आम के खास पौधों की एक नई खोज हुई है। अब बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में भी आसानी से आम के बाग लगाए जा सकेंगे। दोस्तों, आज हम इसी आम के खास पौधे के बारे में जानते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों, बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, बिहार कृषि विश्वविद्यालय यानी कि बीएयू ने एक नई खोज की है। संस्थान ने अपनी कड़ी मेहनत और लगन से आम के बागवानों को एक अच्छी खबर दी है। बिहार कृषि विश्वविद्यालय ने कुछ ऐसे आम के पौधे तैयार किए हैं जो किसानों के लिए वरदान साबित हो सकते हैं। खासकर बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों के बागवानों के लिए एक खुशखबरी बहुत ही अच्छी है। बिहार कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों की अगर हम माने तो तैयार किए गए ये पौधे अब पानी लगने के बाद भी खराब नहीं होंगे। इसका मतलब यह है कि अगर आम का कोई पेड़ लंबे समय तक पानी में डूबा हुआ है या उसमें पानी ज़्यादा लगा हुआ है तो ना तो सूखेगा और ना ही खराब होगा। आमतौर पर यह पाया जाता है कि पौधे या पेड़ ज़्यादा समय तक अगर पानी में रहते हैं तो उनमें या तो सड़न आ जाती है या फिर किसी तरह का कीट और रोग लग जाते हैं। वहीं इन नए आम के पौधों के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं है और इन्हें तैयार करने में लगभग दो साल का समय लगा है। यानी कि बिहार कृषि विश्वविद्यालय के कड़ी मेहनत के बाद ये नए पौधे तैयार किए गए हैं। दोस्तों, बिहार कृषि विश्वविद्यालय की इस नई देन से किसानों की आम की फसल अब पानी की वजह से बर्बाद नहीं होगी। जहां बाढ़ की समस्या है वहां किसान या बागवान इन खास पौधों को लगाकर अपना नुकसान बचा सकते हैं, यानी कि नई बागान तैयार कर सकते हैं और अपना पूरा मुनाफा ले सकते हैं। अगर पौधे का 75% भाग भी पानी में डूबा रहता है तो भी वो सुरक्षित रहेगा। विशेषज्ञों के मुताबिक इन पौधे से तैयार पेड़ एक महीने तक पानी में रहने के बाद भी किसी भी तरह की क्षति से बचे रह सकते हैं। दोस्तों, ये बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों के लिए बहुत ही खास पेड़ हैं जो हमारे किसान भाइयों के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। अब जहां तक रही कि किसानों को ये पौधे कब मिलेंगे, तो जैसा कि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों का कहना है कि इस रिसर्च को पूरा कर चुके हैं वे और अब जल्द ही किसानों और बागवानों को इस तरह के पौधे उपलब्ध कराने की तैयारी की जा रही है। खासकर भागलपुर और कोसी के साथ ही देश की बाकी जगह भी बागवान इसे लगा सकते हैं और ख़ास तौर से बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में खेती करने वाले किसान और बागवान इसका लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है कि जिन बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में बागान नहीं हुआ करते थे और आज इस नई खोज की वजह से अगर किसान चाहें तो बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में भी नए बागान लगा सकते हैं और अच्छी खासी उसमें प्रॉफिट ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो रही बिहार कृषि विश्वविद्यालय की एक नई खोज, यानी कि आम के खास पौधे। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों, लाइक व शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।